कुछ दिनों पहले मैंने एक टीवी का unboxing video अपने यूट्यूब चैनल पे डाला था और काफ़ी लोगों के उस वीडियो के नीचे कमेंट्स आए थे और कई लोगों के मन में उस टीवी को लेकर काफ़ी सारे कंक्लूजन थी, जिसके चलते काफ़ी लोगों ने कमेंट्स किए। इस video में मैं आपको उस टीवी के रिगार्डिंग सारे क्वेश्चंस और आंसर्स देने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो मेजर क्वेश्चंस मुझे यहाँ पे देखने को मिला है वो ये है कि वॉइस असिस्टेंट रिमोट कैसे लें और ये वॉइस असिस्टेंट रिमोट फ्री में मिलेगा, कैसे मंगाए। जब भी TCL का ये टीवी हम खरीदते हैं तो इसके साथ हमें वॉइस असिस्टेंट रिमोट नहीं मिलता है। पता नहीं कंपनी ने ऐसा क्यों किया है, लेकिन कंपनी ने यहाँ पे अभी ऑफर चलाया हुआ है। अगर आप ये टीवी खरीदते हैं, टीवी आपके घर आ जाता है, इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाती है, तो उसके बाद आपको कस्टमर केयर को कॉल करना है। कॉल करके बोलना है कि आपको वॉइस असिस्टेंट रिमोट नहीं मिला है, तो उसके रिगार्डिंग आपको कंप्लेन करनी है। एंड कंप्लेन करने के बाद आपको विद इन वन वीक के अंदर आपको वॉइस असिस्टेंट वाला रिमोट मिल जाएगा और जो रिमोट आपको मिलेगा वो आपको एक्सचेंज होगा। मतलब कि आपके पास जो पुराना वाला रिमोट जो टीवी के साथ आया हुआ है उसके साथ एक्सचेंज होगा, वो वापस ले लेंगे और आपको इस तरह का एक वॉइस असिस्टेंट रिमोट देखने को मिल जाएगा। कंपनी की ओर से फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई चार्ज नहीं लेती है कंपनी। तो समझ में आ गया, रिमोट के लिए आपको कंपनी को कस्टमर केयर को कॉल करना है। अगर आपको कस्टमर केयर का नंबर पता नहीं है तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप रिमोट के लिए कंप्लेंट डाल सकते हैं। तो यहाँ पे श्रीवंत कहते हैं कि इसमें नॉर्मल डीटीएच टीवी चला सकते हैं क्या? तो इसमें आप सिंपल डीटीएच टीवी चला सकते हैं। इसमें पॉइंट भी दिया गया है, उसको मोड के अंदर चेंज करना होगा। Then after आप केबल लगाएंगे तो आपका नॉर्मल डीटीएच टीवी चला पाएंगे इस टीवी के अंदर। तो यहाँ पे इब्राहिम का कमेंट आया है और वो बोल रहे हैं कि S5500 और S5500AF में कौन सा अच्छा है। डिफरेंसेस की बात करें तो अगर आपको ज्यादा रैम और ज्यादा स्टोरेज वाला टीवी चाहिए, वो भी गूगल टीवी features के साथ, तो आप TCL का S5500 ले सकते हैं। अगर आपका बजट थोड़ा कम है तो आप S5500AF model ले सकते हैं, जिसके अंदर आपको थोड़े लिमिटेड एप्लीकेशन इंस्टॉल करने को मिलेंगे। अगर आपको स्टोरेज ज्यादा चाहिए, रैम थोड़ी ज्यादा चाहिए, तो आप TCL का S5500 model खरीद सकते हैं। तो यहाँ पे महाकाल ने कमेंट करके बताया है कि भाई ये बताओ कि फुल HD 1080p video quality कैसे चेक करें और दोनों मॉडल में है या नहीं फुल HD। आपके मॉडल में मुझे डाउट है कि शायद कम पैसे होने की वजह से इस मॉडल में कंपनी ने फुल HD पैनल ना दे और S5500 में फुल HD पैनल देती है। आपने कैसे कंफर्म किया कि ये मॉडल आपकी फुल HD है? यूट्यूब पर सब वीडियो 1080p सपोर्ट करता है, लेकिन पता कैसे लगा है कि पैनल फुल HD सपोर्ट है या नहीं? कंपनी ने बोल रखा है कि FHD पैनल है, तो ये FHD पैनल है। मैं खुद इसका एक्सपीरियंस कर चुका हूं। मैंने USB पेन ड्राइव लगाकर उसमें 1080 video की क्लिप डालकर भी प्ले करके देखा है, फुल एच डी वीडियो इसमें प्ले हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। फुल एच डी और एच डी में अंतर आपको देखने को ये मिलेगा, जब भी आप कोई कंटेंट देखेंगे तो आपको उसके अंदर quality देखने को मिलेगी। इस टीवी के अंदर यूट्यूब भी 1080p video play कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी quality में चल रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पे दंत अनिकेत ने कमेंट करा है, brother can we provide customer care number. तो मैं यहाँ पे आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कस्टमर केयर का नंबर देता हूँ, उनको कांटेक्ट करके आप कुछ भी पूछना चाहें तो आप पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे आर के एन ने कमेंट करा है कि मैं फ्लिपकार्ट से कल इस TCL का बत्तीस टीवी ऑर्डर किया हूँ, तो मुझे वॉल माउंट नहीं मिलेगा। वॉल माउंट जब टेक्नीशियन आके सेटअप करेगा तब मिलेगा क्या? उसके लिए एक्स्ट्रा चार्ज कितना देना पड़ेगा? अगर आप इस टीवी को ऑफलाइन में जाके खरीदेंगे, ऑफलाइन स्टोर में जाके, तो वहां पे आपको free of cost wall mount मिल सकता है। हालांकि ऑनलाइन अगर आप ऑर्डर करते हैं तो वॉल माउंट आपको नहीं मिलेगा, मुझे भी नहीं मिला था। जब टेक्नीशियन टीवी इंस्टॉल करने के लिए मेरे घर पर आए तब वो वॉल माउंट लेकर आए थे और उन्होंने मुझसे पाँच सौ रुपये चार्ज किए थे वॉल माउंट के लिए। तो यहाँ पे पबजी कैंपर ने कमेंट करके कहा है कि व्यूइंग एंगल्स दिखाओ ब्रो नेक्स्ट वीडियो पे। तो व्यूइंग एंगल्स की बात करें तो अगर आप सामने से जो कंटेंट हमें देखने को मिलता है वो सेम ही हमें साइड में अगर आप देखेंगे तो वही सेम कंटेंट देखने को मिलेगा, कोई पिक्चर quality में हमें डिफरेंसेस देखने को नहीं मिलता है। तो व्यूइंग एंगल्स काफी अच्छे हैं। तो यहाँ पे आनंद कुमार साहू ने कमेंट करके कहा है कि टीवी माउंट का प्राइस कितना चार्ज किया इंस्टॉलेशन इंजीनियर। तो मैंने इसका रिप्लाई अभी आपको बता दिया है कि इंस्टॉलेशन फ्री है, माउंट का चार्ज आपको पाँच सौ रुपया देना पड़ सकता है। तो यहाँ पे शिवा नीरज ने कमेंट करके कहा है कि पेन ड्राइव की वीडियो कैसे चलाए, कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है इसमें। अगर आपको पेन ड्राइव की वीडियो चलानी है तो आपको जाना है इनपुट्स के अंदर, जैसे कि टॉप के ऊपर आपको देखने को मिलेगा। जैसे ही वहां पे आप क्लिक करेंगे, जो भी मीडिया प्लेयर का ऑप्शन है उसको क्लिक करने के बाद आप पेन ड्राइव के अंदर जो भी कंटेंट है वो आप अपनी टीवी के अंदर देख सकते हैं। तो यहाँ पे महेश जोशी ने कमेंट करके कहा है कि पिक्चर quality कैसे है भाई। तो गाइस मैं आपको बता दूं कि टेन एटी पी की जो पैनल है फुल एच डी की, तो उसके अंदर कंटेंट काफी अच्छा दिखता है। अगर आपका दस हजार रुपए का बजट है, अगर आप ये टीवी खरीदते हैं ना तो आपको और कोई टीवी लेने की जरूरत नहीं है। इस टीवी को खरीदने से पहले मैंने काफी सारी रिसर्च की है, then after मैंने इस टीवी को खरीदा है। अगर आप एक बजट टीवी खरीदना चाहते हैं जो कि दस हजार रुपए के अंदर फुल एच डी पैनल हो, तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट ये टीवी आपको रिकमेंड करूंगा। तो सीपी सिंह ने यहाँ पे कमेंट करके कहा है कि हॉटस्टार है इसमें। तो सीपी सिंह जी, इसके अंदर आपको गूगल प्ले स्टोर देखने को मिलता है, जिसके अंदर सारे एप्लीकेशन है। अगर आपको हॉटस्टार एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है तो आप कर सकते हैं। यहाँ पे सभी लोगों के मैंने कमेंट्स के आंसर दे दिए हैं एंड अभी भी आपके मन में कोई कंक्लूजन है इस टीवी के रिगार्डिंग तो आप मुझे इस वीडियो के नीचे कमेंट करके बता सकते हैं, तो मैं इसका आंसर देने की कोशिश जरूर करूँ। तो I hope की वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक तो मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।